तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एनवलप के कुछ कोश्चन के उपड़ एक ही कोश्चन लेंगे लेकिन उस कोश्चन को समझने की कोशिश करेंगे ठीक है यहाद तक हम लोग कैसे पहुचे हैं पहले मूँ आपको समझा देता हूँ हम लोगों इस्टार्ट कया दा advance calculus advance calculus में हम लोग पढ़ रहे है ठीक है के पढ़ रहे हम लोग envelope पढ़ रहे है envelope में हम लोगों ने देखा one parameter family of cause क्या होता है ठीक है? family of cause क्या होता है इन सब की बाते हम लोगों ने पिछले दो वीडियो में कर लिये पहली वीडियो हमने बात किये one parameters family of cause और उसके कुछ questions उसके बाद हम दोने कि यह वाला यह वाला new topic स्टार्ट किये it's called is second two parameters family of cause ठीक है इसमें क्या होता है two parameters होते है a और b बोतार two parameters ठीक है उसमें क्या होता है one parameters families of cause होता है तो यहाँ पर family of cause family of ellipse यह समझना बहुत important है तो अगर आप लोग को समझना है तो आप लोग को पहली मतलब envelope का part one और envelope का part two देखना बहुत बहुत important है तो अगर आप लोग ने इसके पहले वाला वीडियो देखे होंगे two parameters family of cause तो मैंने उस वीडियो के ending में यह आपको बताया था कि हम लोग लास्ट में जब वीडियो के end तक आयते तो हम लोग ने बोलेते हैं कि हम लोग कुछ और questions discuss करेंगे two parameters family of cause के तो वो questions यह था तो हम इस question को solve करेंगे ठीक है हम लोग ने process जो होती है ठीक है solve करने की questions की वो सब हम लोग ने पहली वीडियो में बता दी है उसको procedure होती है two parameters family of cause को solve करने की वो भी आपको पता है तो अब हम लोग direct start करते हैं वहाँ पर हम लोग क्या करते थे solution ठीक है solution हम लोग देख रहे किस चीश का solution हम लोग देख रहे two parameters family of cause का सबसे पहले हम लोग क्या करते थे let let हम लोग क्या करते थे दो constant को consider करते थे तो मैंने यह मान लिया A is equal to A of T and B is equal to B of T यह मैंने क्या कर लिया consider कर लिया या फिर मान लिया अपने साब से ठीक है अब यह question को समझ लेते है कि question क्या बोल रहा है वो तो हमने समझ जहीं नहीं तो क्या बोलता है find envelope of family हम लोगों ने इसके पहले वाले question में curse के उपर बात किया था लेकिन इस question में हम लोग बात करेंगे ellipse के उपर तो आपको एप एक ellipse दिया हुआ है that's called as x square upon a square plus y square upon b square is equal to 1 और एक बात ठीक है मैंने आप लोगो को पता था कि two parameters family of family के जो questions होते हैं उसको हम लोग पहचानते कैसे हैं तो बहुत easy होता है अगर कोई equation या फिर family of curse में आपको दो parameter दिख रहे हैं जैसे इस question में आपको a और b two parameters दिख रहे हैं तो it's called as the question of two parameters family of curse ठीक है connected by relation तो ये question बोलता है when two parameters a and b are connected by the relation ये relation से connect है it's called as a plus b is equal to c और यहाँ पर c क्या है constant है ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ इस जो हमारा ही equation है इसको मैं एक number देता हूँ तो यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ from one तो पहले मैं इस equation को भी यहाँ पर लिख देता हूँ it's called as क्या ही है x square upon a square plus y square upon b square is equal to one ठीक है तो हम लोग प्रोसिटर की हिसाब से चलेंगे तो हम लोग क्या करेंगे इस equation को क्या करेंगे differentiate करेंगे किस चीसे differentiate करेंगे with respect to t क्योंकि हम लोगों ने consider किया है क्या consider किया हम लोगों ने a is equal to a of t and b is equal to b of t तो हम लोग क्या करेंगे इस equation को इस equation number 1 को differentiate करेंगे with respect to t differentiate with respect to t ठीक है, partially differentiate कर रहे है तो अगर मैं इसको differentiate करूँ तो x square का differentiation हम लोग जानते है क्या होता है, power sum ने x से कम इस concept को आपको हमेशा याद रखना है derivative में जब हम लोगों ने पढ़े थे तो मैंने आपको आपके याद करने की techniques के उपर भी बात किया था ठीक है, x square का हम लोग क्या करें differentiate कर रहे है, क्या याद रखना आपको power sum ने x से कम तो power sum ने x से कम, 2x square upon a cube ठीक है, 1 by x का 1 by x square, तो 1 by a cube हो जाएगा ठीक है, किस ती से differentiate कर रहे है with respect to t तो यह हो जाएगा d a by dt it's simple 1 minute ओके, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं it's a minus 2x square upon a cube into d a by dt with respect to t कर रहे है, ठीक है, क्या हो जाएगा minus of y square का हो जाएगा, बिठा 2y square upon b cube 1 by b square का 1 by b cube is equal to 0 differentiate कर रहे है, constant का तो क्या जाएगा, वो 0 जाएगा, अब मैं क्या कर रहा हूँ जो मैं एक equation मैंने differentiate कर के लिखा, उसको मैं थोड़ा rearrange कर देता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ इस negative का मैं उदर लिया लेता हूँ, is that 2x square upon a cube d a by d t is equal to minus of 2y square upon b cube d b by d t ठीक है, और मैं इसको क्या कर सकता हूँ, d a by d t मैं लिख सकता हूँ, and मैं इसको लिख सकता हूँ, d a by d t plus d b by d t d b by d t is equal to 0 तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, यह हम लोग जानते हैं, relations है न, हम लोग उने पढ़े है basic वाले वीडियो पर, और मैं इसको लिख सकता हूँ, d a by d t is equal to, यह उदर जाएंगा तो क्या हो जाएंगा, minus of d b by d t, ठीक है, हम लोग क्लिक करोंगे, और इस वीडियो को देखोंगे, तो उस वीडियो में हम लोग ने बात किये procedure के उपर, कि two parameters family of course के questions को solve करते कैसे, यह तो second question है, ठीक है, वो questions आपको अगर देख क्या रहें तो बहुत उची बात है, तो हम लोग क्या करेंगे division करेंगे, तो जैसे हम लोग division करेंगे da by dt, तो यह हो जाएंगा हमारा x square upon a cube x square upon a cube upon one is equal to क्या हो जाएंगा y square upon b cube is equal to one मैं इसको लिख सकता हूँ, a cube है बेटा, तो मैं इसको लिख रहा हूँ x square upon a square, a की का गया नीचे आ गया, y square by b square लिख रहा हूँ, 1 b का आ गया, इसके नीचे आ गया, तो अगर मैं इसको plus करता हूँ बेटा, तो यह हो जाएंगा ओके, आपको दिखा नहीं, जाड़ा उपर ले लता हूँ ओके, that's x square upon a square, बेटा है अपर देखो क्या था, a cube था, तो एक a को मैंने क्या किया, नीचे लेकिया गया, ठीके, तो हम लोग अब आगे बढ़ेंगे इसको मैं क्या कर रहा हूँ, प्लस कर रहा हूँ, तो it's x square upon a square plus y square upon b square a, a हो जाएंगा बेटा a plus b is equal to, मैं इसको लिख सकता हूँ 1 by c, yes, लिख सकता हूँ अब मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से देखना है इस x square upon a square को मैं लिख सकता हूँ 1, अब क्या कर रहा हूँ मैं a plus b था, तो मैं इसको reverse कर रहा हूँ, तो मैं इस a को उपर लिजा लेता हूँ, तो ये a cube हो जाएंगा is equal to 1 by c equal to है, and एक और बज़ गया, क्या बज़ गया y square upon b cube फिर से मैंने क्या किया, इस b जो नीचे भी था, उसको उपर लिजा लिए, तो वो क्या हो गया b square into b is b cube upon 1 is equal to 1 by c, अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे हाँ, हम लोग क्या कर रहा है हम लोग find कर रहे, family of ellipse, ठीक है, family of ellipse को, और family of ellipse क्या होता है family of curse क्या होता है, यह सब की बाते हम लोग रहे, basic वीडियो में कर चुका है, जो family of curse होता है, वो family of ellipse होता है, यहाँ पर ellipse की बात कर रहे बेटा, वापर curse की बात कर रहे दे तो यहां अगर मैं ऐसे a cube की value निकालता हूँ तो यह हो जाएंगा मेरा c into x square और बेटा मैं यहाँ पे अगर किसकी b cube की value निकालता हूँ क्योंकि हमको इस relation का answer चाहिए क्या बोलता है when connected by the relation a plus b is equal to c, c जाए constant तो यहाँ पर इसका multiply करेंगे तो यह हो जाएंगा हमको c y square यहां सकर में a की value निकालता हूँ कि हमको a और b चाहिए तो यह हो जाएंगा c to the power of 1 by 3 x to the power of 2 by 3 and अगर मैं ऐसे b की value निकालता हूँ तो यह हो जाएंगा c to the power of 1 by 3 और क्या हो जाएंगा y to the power 2 by 3 ठीक है इस चीज़ को आपको समझना है अब हम लोग को मिल गई a की value b की value क्या करेंगे substitute कर देंगे कहां पर substitute करेंगे substitute this value of this value of a plus b is equal to c v8 a की value पता है b की value पता है क्या है बेड़ा c to the power of 1 by 3 x to the power of 2 by 3 plus c to the power of 1 by 3 y to the power of 2 by 3 is equal to c तो देखो c to the power 1 by 3 अब हो प्लस c to the power 1 by 3 यासे में common लेता हूँ x to the power of 2 by 3 plus y to the power of 2 by 3 is equal to c to the power of 2 by 3 is the required required क्या पुचा है हम लोगों को question में हमको पुचा है find the find the envelope of the family तो उलों कालिकने वाले बापर the required envelope हमको क्या पुचा है envelope पुचा है तो is the required envelope तो ये questions मैं आसा करता हूँ आप लोगों को पूरा समझ में आया होँगा एक और बार हम लोगों क्विक रिविजन लेते है question था बेड़ा find the envelope of family of ellipse एक ellipse दिया हुआ था और क्या बोलता है वो two parameters family of cause का है और हमको a plus b is equal to जो relation उससे correct कर रहा है वो दिया हुआ था हम लोगोंने तो बाइदा procedure of two parameters family of cause लिए consider कि a is equal to a of t b is equal to b of t उसको differentiate किये with respect to t हमको कुछ मिला हम जानते थे d a by dt plus d by dt is equal to क्या होता है 0 होता है कुछ किये by division किये division के बाद हम लोगोंने a और b की value निकाले लेगी हमारा जो main motto था हो क्या था a और b की value को find करना है आपर connected by relation दिया होता a और b की value मिलने के बाद हम लोगोंने उसको क्या किये put किये किस पे a plus b is equal to c में और हमको क्या मिल गया required envelope of family of ellipse ठीक है मतलब ये कि इस family of ellipse का जो envelope है जो envelope होता है क्या उसके tangent से बनकर जो envelope बनता है वो है हमारा x to the power of 2 by 3 plus y to the power 2 by 3 is equal to c to the power 2 by 3 मतलब इस family of ellipse का ये required envelope है तो इस तरीके से हम लोग envelope find out कर सकते है ठीक है तो ये हुई बात है तो अगली वीडियो में हम लोग मतलब ये वीडियो 10 मेंट का एक question 10 में में is okay तो अगली वीडियो में हम लोग जिस question के उपर बात करने वाले है वो questions में आपर लिग देता हूँ आप लोग पहले try करोंगे या वीर हम तो उसको solve करके आपको देने ही वाले है तो क्या बलता है हमारा question number 3 find the envelope ठीक है क्या करना है हमको envelope find करना है और जो question है वो है envelope of the curve ठीक है फिर से curve के questions का हम लोग solve करेंगे x by a के power में m plus y by b के power में m is equal to c when a to the power of n plus b to the power of n is equal to c to the power n ठीक है यह question है हमको solve करना है next video में तो बस इस video में इतना ही अगली video में हम लोग फिर मिलेंगे इस questions के साथ आप लोग पहले इस question को solve करने के try करो नहीं होंगा तो हम लोग उसको solve करने वाले हैं तो आज की video में इतना ही अगली video में हम लोग फिर मिलेंगे जब तक के लिए good bye आप लाई आप लोग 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 उसके लोग लग forgiveness उसको अपका लोग लोग काषिस्ट्स अपका का का कूचए व्योग अजसे साथ आप ही आप का कूप लोग उस्पार आप है